नागपूर में इस वर्ष 14 इप्रिल को डॉक्टर बाबा साहिब आमबेटकर की जयनती के अउसर पर सब्धान जौक बेराथ 12 बजे से ही लोगों ने अत्सों मनाना शुरू कर दिया था जबकि नागपूर पुलीस द्वारा बड़े पैमाने में पुलीस बंदोबस्त भी लगाया गया था दो साल कोरोना महामारी के चलते उत्सवों पर निर्बंद लगाये थे पर इस साल निर्बंध पूरी तरह से हटने की वज़े से लोगों की बड़े पैमाने पे भीड देखने को भी ली इसी भीड़ी के चलते पुलिस द्वारा 6000 पुलिस करमचारी अधिकारियों का बंदोबस्त किया गया था दर्मयान CCTV कैमेरा और ब्रोन कैमेरे द्वारा क्राउड मैनेजमेंट किया जा रहा था करोना की वज़े से नागरिक दो साल उत्सव से वनचित थे इसी वज़े से इस साल बड़ी संख्या में कारेकरम शुभायात्रा एवं रैली इत्ते थी बड़े उत्साह के साथ मनाये जा रहे हैं ऐसे जानकारी पुलिस आएक तमितेश कुमार ने दी डॉक्टर बाबा साब अम्बेट के जैनती के लिए बहुत बड़े पैमाने पर पुलिस बंदोबस लगाया गया है कल से ही बहुत सारे यात्रा शोबा यात्र बहुत सारे प्रोसेशन्स रैलीज सविदान चौक पे आये थे आज भी बहुत सारे कारेकरम हैं बहुत जगह गर्दी हो रही है बेसिकली दो साल कुरोना होने के वज़े से उसके बाद ये पहला उत्सव है जिसमें रेस्रिक्शन्स नहीं है तो गर्दी ज़्यादा दिख रही है लोगों का उत्साह ज़्यादा है पुलीस उसको ध्यान में रखते वे बहुत बड़े पैमाने पे बंदोबस्त लगाया है अंदाजन 6,000 पुलीस अधिकारी, करमचारी, SRP Companies, Home Guards, Volunteers इत्यादी ऐसे बंदोबस्त लगाया गया है Mobile Surveillance Vehicles, CCTV Cameras, Drone Cameras इससे भी Crowd Management किया जा रहा है सभी कुछ अच्छे देश शुरू है और हमें विश्वास है कि जिस प्रकार का समन्व है पुलीस, विभाग और जो और्गनाईजर्स हैं उनमें है हमें पुरा विश्वास है कि सभी पुरी बंदोबस्त शांतिते से पार परेगा किसी प्रकार की कोई इंपुट नहीं है बहुत बड़े पैमाने पे बंदोबस्त लगाया गया यह सही बात है लेकिन उसका कारण यही है कि जैसा मैंने बताया है फर्स्ट मेजर फेस्टिवल है जो लॉकडाउन रेस्टिक्शन हटने के बाद आया है एक पहले राम नौमी हुआ उसमें भी पहले के मुकाबले बहुत जादा लोग सड़कों पे नजर आया है और यह डॉक्टर बाबा साब अमेत कर जैनती इसमें भी बहुत बड़े ओगनाईजेशन दिख रहा है इसलिए जो लोगों का उत्सा है लोगों की जो गर्दी है बाहर उसमें उसको ध्यान में रखते वे बड़े पैमाने पर बंदुबस्तागाए गया है लाव यू दिपिका बाई जाए सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरिट कालर मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन मेरी फेवरिट डिश पर कोई ये नई पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ ँख यार जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस तक पहुँच है जाता है सुरुची मसाले खाने में हो रुची तो घर लाइए सुरुची